नमस्कार दोस्तों, आज हम English की शुरुआत करने वाले हैं, क्योंकि आज का जो हमारा topic है, वो इतना basic है कि इसको सीखे बिना तो आप English बिल्कुल भी नहीं बोल पाएंगे और रोज बोले जाने वाली English में कैसे हम इस topic का इस्तेमाल करते हैं, daily use sentences के साथ हम complete practice करेंगे तो स्वागत है आप सभी का complete spoken English course, वो भी free PDF की आज की class में, जिसका है day number 18 तो हमेशा की तरह है, आज की class की भी PDF आपको free of cost हमारे telegram channel पर मिल जाएगी, जिसका link description में है तो बिना समय कवाई, start करते हैं आज का ये topic English शीखने के लिए सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि कौन से subject के साथ कौन सी helping verb आती है तो अगर मैं बात करूं subjects की, तो ये सभी subjects हैं, तो ये पूरा chart आपको PDF के रूप में मिलने ही वाला है telegram channel पर तो ये अगर देखेंगे I, he, she, it, we, you, they, ये सभी subjects present में अपने साथ अलग helping verb लगाते हैं, past में अलग लगाते हैं आज जो हमारा topic है वो है ये helping verb जो की सिर्फ helping verb के तोर पर ही नहीं, इसका main verb के तोर पर भी इस्तिमाल किया जाता है कैसे वो अब हम sentences करने ही वाले हैं तो present में I के साथ लगता है do और he, she, it, इनके साथ लगेगा does और we, you, they, इसके साथ लगेगा आपका do जब हम बात करते हैं past की तो सभी subjects के साथ past में लगता है dead तो अगर आपको subject और helping verb का agreement समझ में आ गया कि वही कौन से करता के साथ कौन सी क्रिया लगनी है तो आधा काम तो वहीं खतम हो जाता है अब बाकी का अदा काम अब हम करेंगे और ये काम मैं अकेला नहीं करूँगा आप भी मेरे साथ साथ जितनी आपकी knowledge है आज तक जितनी भी कहीं आपने English को सुना है समझा है कोशिश करो ये जितने भी वाक्य हैं इनको English में translate करने का तो यहां मैं बात करूँ as main verb तो जब हम करने की बात करें तो do का इस्तेमाल किया जाता है subject अभी हमने देखे हैं जो की है I, V, U, They और plural noun यानि की बहुचन तो अगर आप से कोई कहता है कि ये करो वो करो तो उसका कहने का मतलब क्या होता है योग करो तो वो क्या होगा do yoga इसका मतलब क्या होता है कि yoga करो फिर है महनत करो इसका मतलब क्या होता है do hard work क्योंकि hard work को ही हम क्या कहते हैं महनत कहते हैं फिर अगर कोई कहता है बाई कसरत करो जैसे जिम विम में जाते हो तो कसरत के लिए आप क्या कहोगे आप कहोगे do exercise तो तो अगर आपको इन तीनों के अलावा कोई भी काम करने के लिए कहा जाता है कि इसे करो, मान लीजिए आपके सामने कोई कड़ा है, मैं कहता हूं कि यह काम जो चल रहा है, तुम पहले इसे करो, तो मैं क्या कहूंगा, do it, do it, या यह पहले करो, do it first, तो इस तरीके से आप कई situations में इन वाक्यों को इस्तेमाल कर सकते हैं, अब थोड़ा सा next step हम लेकर जाएं, अपना काम करो, कोई दूसरे के काम में अपनी ना कड़ाता है, तो उसको क्या करते हैं, भाई, अपना काम कर ले, आप क्या कहना चाहरे हो, do your work, work यानि कि अपना काम करो, अपना homework करो, बच् आजकल तो work from home चलता है ना, वो homework ही हो गया, तो मैं बरतन साफ करता हूँ, ये जो दो sentence हैं, ये मैंने लिये हैं, modern English से, क्योंकि अगर आपने modern English के in sentences को use नहीं किया, और आप पुरानी English बोलते रहे, तो भी आपको दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है, तो अगर आप कहते ह हैं कि मैं बरतन साफ करता हूँ, उसके लिए आप wash the utensils, शब्द इस्तेमाल नहीं होते हैं, कहीं भी देख लीजेगा, तो इसके लिए आप क्या इस्तेमाल करेंगे, मैं बरतन साफ करता हूँ, I do the dishes, तो dishes का मतलब हो गया बरतन, और उन्हें साफ करने की जो activity होती है, उसके लिए डू का इस्तेमाल करते हैं, ऐसा इसलिए है, क्योंकि आज गल dishwashers आ गए हैं, ठीक है, बड़ी बड़ी मशीने आ गई हैं, हमारे या नहीं आई हैं, तो क्या हो गया भाई, विदेशों में तो कोई भी हाथ से बरतन नहीं दोता, आज गल, सारे क्या करते हैं, डिश कर अंग्रेज लोग, जिनकी ये अंग्रेजी है, तो हम ये ना सोचें कि सर, मैं तो आज भी हाथ से कपड़ाई दोता हूं, अरे भाई, आप अगर पुराने काम ही कर रहे हो, तो आप wash the clothes ही बोल दिये, लेकिन जो भी लोग washing machine में कपड़े अपने धोते हैं, वो भी activity हमें करनी पड़ती है, तो क्योंकि do का इस्तेमाल सिर्फ इनी सब्जेक्ट के साथ होता है, तो मैंने सब्जेक्ट को बदल दिया है, तो मैं कपड़े धोता हूं, तो कपड़ों के लिए आप किस चीज का यूज करते हैं, लेकिन यहां देखिए, यह चीज बदल जाती है, यहा हो गया हमारा do का इस्तेमाल as main verb, अब इसका दूसरा इस्तेमाल करते हैं, जो कि है helping verb के तौर पे, do का सबसे जादा इस्तेमाल English में होता है, helping verb के तौर पे ही, तो जब भी हम present tense की बात करते हैं, तो जब भी negative sentence आएगा, या interrogative sentence आएगा, तो हमें helping verb के तौर पर do को ही लेना ह simple present tense form में, तो देखिए, do का मतलब होता है करना, subjects वही रहेंगे, लेकिन इसका काम कैसे बदलेगा, main verb इसके साथ अब आ जाएगी, क्योंकि ये बन जाएगा helping verb, तो हम तास नहीं खेलते, तो तास नहीं खेलना, उसके लिए हम क्या लिखेंगे, we do not, तो आप इस्तेमाल करन इन्टेरोगेटी सवाल में, subject से पहले, तो ये common sense है, एक बार चीजें समझ लो, practice कर लो, उसके बाद तो आपको आदत पड़ी जाएगी, तो we do not, हम क्या नहीं केलते, अब play, यानि की verb की first form, तो जो भी helping verb आती है, उसके बाद main verb जरूर आएगी, ठीक है, तो we do not play cards, तो cards यानि की, तार्स, मैं उसको नहीं जानता, तो जानना हमारा हो गया, main verb, और negative के लिए हम क्या लिखेंगे, I do not, और I के साथ do क्यों आया, क्योंकि इन ही subjects के साथ हम do का इस्तेमाल करेंगे, helping verb, मैं उसको नहीं जानता, I don't know him, तो किसी को जानने के लिए, हमारे पास शब्द है, no, और तुम क्या चाहते हो, तो अब अगर helping verb आएगी, interrogative sentences में, तो WH word पहले आएगा, उसके बाद आपकी helping verb आएगी, यह हमें पता होना चीए, tenses में, यह अच्छे से समझाये जाता है, तुम क्या चाहते हो, क्या, यानि कि what, और फिर आजाएगा, what do you, और चाहने को हम English में कहते हैं, want, so what do you want, कहते हैं, what do you want, तुम क्या चाहते हो, what is your name, तुम्हारा नाम क्या है, वही वाला, what है यह, क्या तुम मुझसे प्यार करते हो, भाई, यह तो हर कोई पूछता है, एक दूसरे से, और किसी से नहीं, तो खुछ से तो पूछी लेता, यार, क्या वो मुझे प्यार करती है, तो क्या तुम मुझसे प्यार करते हो, do you, और प्यार को English में हम कहते हैं, love, और me, यानि की मुझे, तो do you love me, आप सब भी comment में बताए, do you love me, चलिए, तुम रसोई में क्या कर रहे हो, तो यहां helping verb के तोर पर नहीं, बलकि main verb के तोर पर भी do का इस्ते तुम रसोई में क्या कर रहे हो, what are you doing, what are you doing, और कहां कर रहे हो, रसोई में, तो आप लिख दोगे in the kitchen, what are you doing there, what are you doing now, कि तुम अब क्या कर रहे हो, आप सब वीडियो देख रहे हो, like कर देना, जो भी आ गया है, next sentence, last sentence है, तुम मुझे सच क्यों नहीं बताते, तो कई बार लोग जूट बहुत बोलते हैं, तो आप कहते हो, तुम मुझे सच क्यों नहीं बताते, why do you not, तो ये ध्यान रखिएगा, कि ये negative interrogative sentence है, तो not कहां आता है, हमेशा subject के बाद आता है, so why do you not tell me the truth, कि तुम मुझे सच्चाई क्यों नहीं बताते हो, हमेशा मुझे जूट बोल लेकिन एक truth मैं आपको बता सकता हूँ, कि अगर आप पूरी मानदारी से complete English को सीखना चाहते हो, और आपको एक सही direction चाहिए, आपको मेरे से live classes में जुड़ना है, आपको speaking की practice मेरे साथ करनी है, reading की भी, listening की भी, writing की भी, और speaking की भी, तो ये complete spoken English course Udan 2.0, मैंने last month start किया था, लेकिन ये course था 1999 का, अब मैंने ये course कर दिया, सिरफ 999 का, क्योंकि अब भी आधा course बचा हुआ है, तो अगर अब भी आप join करते हो, तो आपको half price से भी कम पर ये course मिल जाएगा, और जितनी भी classes आपकी हो चुकी है, उन सभी की PDF, वो recorded classes आपको इस course में उपलब्द हो जाए है, इसमें ये सभी classes आपको मिलेंगी, एक साल की validity के साथ, और ये complete spoken English course है, इसमें complete study material भी है, कहीं से कुछ आपको लेना नहीं पड़ेगा, और कोई भी अगर आपको query है, कुछ समझ अब भी नहीं आ रहा, तो मेरी application डाउनलोड कीजिए, English Lovers के नाम से आपको मिल जाएगी Google Play Store से, और अभी अगर आपकी कोई query है, तो आप नीचे गई इन दो numbers पर call करके मुझसे जुड सकते हैं, और इसके साथ साथ एक बहुत बड़ी ख़बर में आप लोगों को देने जा रहा हूं, जो लोग grammar के rules के रटे नहीं मालना चाहते, वो सीधा situation के इसाब से English को सीखन आप सब के लिए मैंने launch कर दी है, दस हजार daily use के English sentences की zero level to hero level एक नई किताब, तो इस book का link आपको Amazon का link हो, या flip card का link हो, वीडियो के description में मिल जाएगा, Amazon flip card पे ये book available है, अगर आपको सिर्फ इसका PDF form चाहिए, जो कि आपको सिर्फ 200 रुपे में मेरी application English Lovers पर मिल जाएगा, ये दो नमबर हैं, कोई भी संका हो, तो आप call कीजिए, WhatsApp message कीजिए, तो आपको proper guide किया जाएगा, अब next है हमारा does, और इसका इस्तेमाल main verb के तौर पे नहीं किया जाता, ज्यादा तर इसका इस्तेमाल किया जाता है, सिर्फ helping verb के तौर पे, जिसके हम example यहां करने वाले हैं, does का मतलब होता है करना, लेकिन इन subjects के साथ, जब आप negative sentence बनाते हो present में, या आप interrogative sentence बनाते हो, तो ही हम इसका इसका इस्तेमाल करते हैं, जैसे, राम चाय नहीं पीता भाई, तो आप क्या कहेंगे, राम does not drink tea, और drink की जगे आप इस्तेमाल कर सकते हो, have का, ये मैंने बताया है कई बार, eat और drink की जगे, आज के दिन आप have का इस्तेमाल करें, modern English में, तो better sound करता है, फिर रवी कहां रहता है, where does रवी live, की रवी कहां रहता है, तो ये जो does है, ये दोनों जगे ही किस रूप में आया है, helping verb के तोर पर, वह मुझे पसंद नहीं करता, तो क्या करें, he does not like me, he doesn't like me, तो does not को आप बोलते वक्त, doesn't भी बोल सकते हो, next है, वह मेरी बात नहीं सुनता, तो आप कह सकते हैं, he doesn't listen to me, कि वह मेरी बात नहीं सुनता, क्या वह अंग्रेजी बोलता है, does he speak English, कि क्या वह अंग्रेजी बोलता है, क्या तुम अंग्रेजी बोलते हो, इसका translation क क्या होगा comment में सभी लोग बताइंगे जिसका सही होगा मैं उसे जरूर दूँस्ट क्या रभी एंग्रेieß शाथ है क्या रभी का मैं बहुत इस्थेमाल करता हूं नाम का और पता नहीं क्यों हूं रभी मुझे प्यारा भी है क्या रवी अंग्रे जी सीखता है वह हमारे साथ क्यों नहीं रहती वो तो उसी से पूछो भाई लेकिन हम इसका translation करेंगे दोस्तों यहां ध्यान से देखिएगा यह लिखने के हिसाब से बिल्कुल सही है लेकिन जब आप spoken English की बात करते हो तो आप इसको क्या कह सकते हो यह खुबसूरती है spoken English की कि आप एकादे rules को जैसे don't को हमेशा साथ रख सकते हो doesn't को हमेशा साथ रख सकते हो तो यह आप कर सकते हो सिर्फ spoken English में अब next हमारा helping verb है did तो जैसे हमने present में do और does का इस्तेमाल किया है इसी तरीके से बीते हुए समय के लिए past में हम यूज करते हैं जो भी आपने काम किया है उसके लिए did का चाहे वो आपका negative sentence हो past में या वो आपका interrogative sentence हो दोनों ही type के sentences में हम इस्तेमाल करेंगे सिर्फ और सिर्फ did का as a helping verb तो देखिए practice करें मैंने जूट नहीं बोला था I did not tell a lie तो दोस्तों आप इसको tell a lie भी कह सकते हैं या simply क्योंकि helping verb अलड़ी आ चुकी है आप सिधा ये भी कह सकते हैं कि I didn't lie तो did not को आप spoken English में हमेशा क्या कह सकते हो आप इसको कह सकते हो didn't ये बोलने में ऐसे आता है D I N T didn't कि मैंने ऐसा नहीं बोला था क्योंकि ये जो next D है ये आपका silent हो जाता है मुझे ये नहीं पता था I didn't know this कि भाई मुझे इस बारे में नहीं पता था मुझे blame मत करो मैं घर जाना नहीं चाता था मुझे धक्के से भेजा गया था I didn't want to go home to go यानि की जाना want यानि की चाहना और नहीं किया कोई भी काम बीतेवे समय में उसके लिए did not आ गया ठीक है उसको घर पसंद नहीं आया था he didn't like the house like यानि की पसंद और घर यानि की house और यहां घर को आमने home क्यों कहा है क्योंकि जब आप अपने घर की बात करते हो तो आप हमेशा कहोगे जो रिष्टों से घर बनता है home की और जब आप एक physical location वाले घर की बात करते हो तो आप हमेशा इस्तेमाल करोगे house की क्या वह मुझसे मिलने आई थी did she come to meet me to meet यानि की मिलना come यानि की आना और दोस्तों ये बात याद रखना सबसे बड़ी जो गलती लोग करते हैं कि इसमें जब आपने एक बार did का इस्तेमाल कर दियाना किसी भी एक sentence में अगर आपने did लगा दिया उसके बाद कभी भी आपको second verb नहीं मिलेगी सिर्फ first verb आपको लगानी है ये बात याद रखना कई लोग कहेंगे कि I did not played cricket जो कि बिल्कुल गलत होता है मैंने cricket नहीं खेला था I did not play cricket मैंने खत नहीं लिखा था I did not write a letter या wrote a letter ये correction आप बताईएगा जितना आपको समझ में आया है comment में हमने चोरी नहीं की थी we did not feel कि हमने चोरी नहीं की थी और क्या तुमने मुझे बुलाया था did you call me क्या तुमने मुझे बुलाया था तो आखिरकार आ गया है practice time आप सभी को जितना भी समझ में आया है do, does और did के बारे में इन sentences से आपको पता चल जाएगा कि आपको कितना समझ आया है और एक बार में समझ नहीं आया तो भाई three times का rule होता है किसी भी चीज को सीखने के लिए कम से कम तीन बार जरूर देखना चाहिए तीन बार कोशिश जरूर करनी चाहिए तब वो चीज पूरी completely समझ में आ जाती है तो सबसे पहला वह मुझसे बात नहीं करती she does not talk to me या she doesn't talk to me राम को खाना पसंद नहीं आया राम didn't like the food की यानि पसंद नहीं आया था बीते वी समय की बात है did not आएगा वह कल स्कूल नहीं गया था he didn't go to school yesterday बीता हुआ समय did आ गया और उसके बाद first form of verb did आ गया first form of verb ये दो तिन छोटी छोटी गलतियां आगर आप एक बार conscious होके समझने लग गए न कि बोलते समय ये गलतियां आप नहीं कर रहे हो तो 90% आपकी जो English है वो अपने आप correct हो जाएगी और फिर जो confidence आएगा भाई दबा के आप English बोलोगे फिर देखो क्या आप मुझे प्यार करते हैं इसका तो आपको पता होई गया होगा do you love और मुझे की English होती है me so do you love me तुम मुझसे नहीं मिलते हो क्यों नहीं मिलते हो भाई you don't meet me you don't meet me क्यों नहीं मिलते हो बताओ हम एक साथ नहीं रहते we do not live together कि हम एक साथ नहीं रहते मैंने चोरी नहीं की थी I did not steal कि I didn't steal मैंने चोरी नहीं की थी और मैंने कोई चोरी नहीं की थी I did not steal anything या आप इसको कह सकते हो, I stole nothing, क्योंकि nothing का मतलब अपने आप में क्या है, कि कुछ नहीं, next, हमने किसी को नहीं बताया, we did not tell anyone, कि हमने किसी को नहीं बताया, या आप इसको क्या कह सकते हैं, we told no one, यही तो खुबसूरती है भाई English की, चाहे आप ऐसे पकड़ो, या ऐसे लेकिन rules ही होना चीए, क्या हमने अंग्रेजी सीखी थी, did we learn English, क्या तुमने अंग्रेजी सीखी थी, did you learn English, क्या मैंने अंग्रेजी सीखी थी, did I learn English, ऐसे ही sentence बनते हैं, क्या तुमने खाना खाया था, जल्दी से बताओ, क्या तुमने खाना खाया था, did you have food, और अब मैंने ये have क्यों लगाया है क्योंकि drink और eat की जगह आप modern English में इस्तेमाल करते हो सिर्फ और सिर्फ have का तो अगर आप लोगों को complete course करने हैं जिसमें कोई भी गुंजाइश बाकी ना रहे चाहे tense हो चाहे पाथ सो speech हो noun, pronoun, preposition, connection, active passive voice यानि कि जो भी topics हैं English में models को मिलाके सभी topics आपको detail में करवाए जाएंगे समझाए जाएंगे आराम से तो आप जल्दी से मेरा course join कर सकते हैं उडाउन 2.0 और मेरी application English lovers अगर आप download कर लेते हैं उस पर आपको धेरों PDF मिलेंगे 25 PDF का एक अलग से मैंने complete spoken English का study material का course भी बना रखा है तो जल्दी से अपने phone उठाइए application को download कीजिए और English सीखने की अपनी जो journey है उसको शुरू कीजिए और आज की इस class की PDF आपको मेरे telegram channel पर मिलने वाली है बिल्कुल free of course तो उमीद करता हूँ आज की class आपको पसंद आई होगी ऐसे English की practice मेरे साथ करते रहें चैनल पर पहली बार आएं तो भाई सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कर देंगे तो मुझे बहुत खुशी होगी और लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें यही मेरा कहना है अंत में शुक्रिया धन्यवाद